चलिए शुरू करते वेस्टोरिया के बारे में, वेस्टोरिया एक फोर्थ ग्रूप की इतना सायन है, जिसकी सब ग्रूप 4E है, जिनका नाम है मेसो आयोनिक्स, वेस्टोरिया इस ग्रूप का होने की वज़े से अन्नी मॉलिकूल दियर से इमिडा, थैमे तकसम की छिड़का से नहीं होगा, इसका विवरन आप स्क्रीन पर दियोवे श्लाइड में पर देख सकते हैं, मतलब यह है कि नियोनिकोरियर ग्रूप का कोई भी दवाई चलाए, माहों में रिस्टेंस आई जाता है, कॉन्ट्फिडोर, एक्टारा, ओशीं, डंटा, सू, सब नियोनिकोरियर ग्रूप में आता है, वेस्टोरिया एक्सलाउन जैसा इसी फॉर्मेशन में नहीं आता है, बल्कि यह डवली जी फॉर्मेशन में आता है, दोनों फॉर्मेशन में क्या फरक है, यह आप गेख सकते हैं दो अलगलग स्लाइडों में, यह दोनों, यानि कि पेक्सलाउन एव ड्रास लामेलर तरीके से काम करता है, जिसका मतलब ये है कि ये पत्तों से अवशोशित होकर पौधों के जड़ तक भी जाता है, जिससे कीट के द्वारा रस्चूसने पर कीटों को लखोग रस्च करकी रस्चूसने की प्रक्रिया को कम कर देता है, और तौधों पर होने वा वो शोशित हो जाता है, एक दिन से लेकर साथ दिन के अंदल में पत्रियों के यानि आफरी छोर तक पहुंच जाता है, और आप यह भी देख सकते हैं, कैसे पहले दिन से जड़ों तक इस सॉल्ट का प्रवाव पहुंचना शुरू हो जाता है, प्लिक क्या आप बता सकते हैं क्या जड़ों तक वेस्टोरिया का पहुंचने से क्या फैदा होगा, आप अपना जवाब कमेंट में ज़रूर बता हैं, इस वीडियो से कुछ नाया सीखने को मिला है, तो लाइक, शेर, सब्सक्राइब करें, वरना डिसलाइक बटन दो खोल आई हैं, बहुत सारे किसान भ किर चेस का सिति कुछ ठीक है, पायमेटरिजिन में 85% से लेकर 94% तक रिजल्ट मिलता है, वही वेस्टोरिया की बाद करें, वेस्टोरिया में 95% से लेकर 100% तक रोगदाम मिलता है, चान, आजकल UPL का उलाला भी इस्तमाल करते हैं, उलाला का रिजल्ट 75% से 84% ही है, ऐसा य मुलक्योल है, जिसका डिटेल आप ये स्लाइड में देख सकते हैं, और ये भी देख सकते हैं, वेस्टोरिया या पेक्सलाउन का रिजल्ट हर प्रकार के माहूं, जैसा भूरा माहूं, हरा माहूं, डबली भी पियस यानिकी वाइट बैक्ट ब्लैंड ओपर, साथ में अन् से दुगनी तेजी से माहूं यानि तेले का रोगधाम करता है, और साथ में ये सारी अवस्ताओं को उचिप कंट्रोल देता है, सभी किसान जो है, मित्र कीटों के मारे में सोचते ही नहीं है, ये आप बेना रवाई, भूरा माहूं का रोगधाम चाहते हैं, कि आपकी फ्य में अपना काम पूरा करता है, अब खुष खेड़ों के बारे में मैं देखाऊंगा जिसको आपको अपने खेट में देखना है, आप लोगों को ये जानकर हैरानी हो दी, जहापर ज़्यादा बूरा माहूं का या तेरी की दवाई चलता है या डलता है, अरने साथ ज़्या हुआ, आपको आपने खेट में मित्र कीटों को भी गुरू करना पड़े है, मित्र कीटों को नुक्सान ना पहुचाए, इस प्रकार के दवाईों का प्रयोग करें, आपकी खेट में इस प्रकार की कीट अंदर है तो विस्टोरिया या फिर पेक्सवलों का ही प्रयोग करे इसका कारण मैं आपको आगी बताऊंगा वेस्टोरिया का परियोग से आपको रस्चरी जादा प्रकार की मित्र कीटों का बचाव होता है जिसको आप इस स्लाइड में देख सकते अब आते हैं मुख्य बात पर से इंजेंटारे वेस्टोरिया का डूस परती एकड़ पचास ग्राम रखा है अगर कीमत की बात करें पचास ग्राम की तो ये लगभग आपको पंदरस्प के असपस मिलेगा अगर आपकी एरिया में कुछ और कीमत है तो जरूर कमेंट में बताएं और अगर इस दवाई की प्रयोग की बात करें या समय की बात करें लगभग इसको हमेशा की तरह अन्य जो भूरवाओं की दवाईयों को का अनशनसा है वैसी ही इसको भी 45-60 दिन के अंदरी स्प्रे करना है एक खास बात अगर बताओं आपको तो जब पेक्सलोन इंडिया में लॉंच हुआ था तब इसको रिपीट स्प्रे के लिए मना किया गया था और इंटरनाशनल मार्केट्स में पेक्सलोन का एक स्प्रे के बाद दुबारा अगर पपर बन होता है तो पामेटरिजिन का डोस 100 ग्राम, 100-100 ग्राम के असपस बताया गया है और अब देखते हैं इस इंडियंटा जो है इस मॉलेक्यूल को यानि कि चेस को दुबारा परयोग करने के लिए बोलते हैं कि नी बोलते हैं चलिए मिलते हैं एक कोई नए वीडियो में तक तक लिन वस्वार